JB News में आपका स्वागत है। खबरों को देखने के पहले यदि आपने JB News सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले JB News सब्सक्राइब करें और खबरें देखना आरंभ करें। खबरें अच्छी लगे तो लाइक करें और उसे फॉरवर्ड भी करें। दिवाली का त्यौहार आ रहा है और हर गली कोचे में मिठाइयों की नई नई दुकानें खुल रही हैं। ये दुकानें सिर्फ मिठाई के त्योहारों तक ही होती हैं और उसके बाद फिर अचानक बंद हो जाती हैं, इसलिए कि यहाँ पे कई मिठाइयों की दुकान में नकली मावे से मिठाई बनाई जाती है और सस्ते दामों में बेची भी जाती है। एक खबर इसी तरह की हम आपको दिखाएंगे जो दिल दहला देने वाली है। मुंबई से सटे पालघर जिले के डहाणू तहसील में दापचरी चेक नाके पे मनसे के कार्यकर्ताओं ने नकली मावा पकड़ा है। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, बल्कि छः छः बसों में ये नकली मावा लाया जा रहा था। मनसे के कार्यकर्ताओं ने इसे दापचरी चेक पोस्ट पे उतारा और देखा कि ये मावा नकली है। इसकी शिकायत अन्न औषध विभाग में की गई है, यानी एफडीए विभाग में की गई है, लेकिन एफडीए के अधिकारी भी अब तक सुस्ती में बैठे हुए हैं। एफडीए के विभाग के अधिकारियों ने आजकल बॉर्डर पे चेकिंग बढ़ा देनी चाहिए और उन्होंने इस तरह के नकली मावों को पकड़ना चाहिए। यहाँ पर देखा गया कि छः गाड़ियों से यहाँ पे छः लग्जरी बस लग्जरी बस में मावे की गोनियाँ लाई जा रही थी जो नकली थी। इन्हें मुंबई के कई, कई मिठाइयों की दुकान में पहुँचाना था, लेकिन मनसे के कार्यकर्ताओं ने इनका मंसूबा फेल कर दिया। यह नकली मावा पालघर तहसील के भी कई मिठाई की दुकान में पहुंचाया जाना था, लेकिन इस खेप को पकड़ लिया गया। लेकिन अब ये भी देखना होगा कि अन्य वाहनों से नकली मावा गुजरात के मार्ग से महाराष्ट्र में आता है। देखते हैं पूरी रिपोर्ट।
दीपावली का त्यौहार है और इसी को लेके कई जगहों पे मिठाई की कई दुकानें खुली हैं। कुछ दुकानें पुरानी भी हैं, लेकिन यहाँ पे एफडीए पूरी तरह से सक्रिय नहीं है। आप देख सकते हैं गुजरात से किस तरह से नकली मावा महाराष्ट्र में लाया जा रहा है। ये पालघर जिले और मुंबई में सप्लाई किया जाना था, लेकिन जैसे मनसे के कार्यकर्ताओं को इसकी खबर मिली, उन्होंने तुरंत चेक पोस्ट पर जाकर गाड़ियों की छानबीन की। दापचरी चेक पोस्ट पर बड़े पैमाने पर यह खेप मिली है। छः लग्जरी बसों में से ये नकली मावा निकाला गया है, क्योंकि अगर टेम्पो के माध्यम से आता तो किसी को सूचना मिल सकती थी। तो लग्जरी बस के माध्यम से नकली मावा महाराष्ट्र में लाया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि एफडीए के कार्यकर्ता नींद में सोए हैं और जनता आज सड़क पे उतर के नकली मावा को पकड़ रही है। बड़े शर्म की बात है कि एफडीए विभाग इस तरह की लापरवाही कर रहा है। दिवाली के अनकरीब एफडीए विभाग ने अपने छापेमारी टीम के लोगों को चेक पोस्ट पे रखना चाहिए और हर गाड़ी की छानबीन करना चाहिए, वरना ये जहर उगलता मावा लोगों के शरीर में पहुंचेगा और बीमारियों को आमंत्रण करेगा। इसके लिए जिम्मेदार कौन?